नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं Cwb Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080 आज मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि और दिन मंगलवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 28 नवंबर सन 2023 आज यानी 28 नवंबर से मार्गशीर्ष का महीना शुरू हो गया है। मार्गशीर्ष हिंदू पंचांग का नौवां महीना है। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। हरियाणा में 15 दिसंबर से शीतकालीन सत्र की होगी शुरुआत। कैबिनेट मीटिंग में फैसला, तीन दिन चलेगा। कैंसर के थर्ड फोर्थ स्टेज के मरीजों को मिलेंगे तीन हजार रुपए। राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान दिल्ली में आई भर्ती, दसवीं पास करें आवेदन। हरियाणा में महेंद्रगढ़ जिले के नन्हे मयंक ने केबीसी में जीती एक करोड़ रुपए की धनराशि, Cm Khattar ने फोन करके दी बधाई। हरियाणा सरकार ने पटवारियों को दी बड़ी राहत, ग्रेड पे में हुई बढ़ोतरी। दक्षिण हरियाणा के रेवाड़ी महेंद्रगढ़ जिले में सुबह से ही बूंदाबांदी रही, बदला मौसम, ठंड से गेहूं व सरसों को फायदा मिलेगा, तापमान में आई गिरावट। किसान बोले सरकार से नहीं करेंगे बातचीत, पंजाब हरियाणा के किसानों का बड़ा फैसला, आज गवर्नर से मीटिंग होगी। टिकैत बोले मांगे नहीं मानी तो आंदोलन उग्र करेंगे। हरियाणा में रेल यात्रियों की बढ़ेगी परेशानी, झेलम एक्सप्रेस 10 जनवरी से तो गीता जयंती एक्सप्रेस 21 जनवरी से होगी बंद। गुरुग्राम के बाद अब खरखोदा की तस्वीर बदलने जा रही है, मारुति प्लांट बदलेगा तस्वीर, लाखों लोगों के लिए बनेंगे रोजगार के अवसर। हरियाणा में 21 जिलों के 6207 गांवों को मिलेगी हाई स्पीड इंटरनेट सेवा। हरियाणा में अब घर बैठे ठीक करें फैमिली आईडी की गड़बड़ियां, सरकार ने लॉन्च किया पोर्टल, बताएंगे पूरी अपडेट। हरियाणा में फ्री एजुकेशन पर केजरीवाल का बड़ा सवाल, सीएम से कहा सिर्फ एक लाख अस्सी हजार रुपए इनकम वालों को ही क्यों, शिक्षा तो सबकी फ्री होनी चाहिए। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में 313 बड़े बदलाव, अंग्रेजों के जमाने का कानून बदलेगा, अब अधिकतम तीन साल में फैसला मिलने की उम्मीद। देव दीपावली के मौके पर 21 लाख दियों से जगमगाई काशी, लेजर शो में दिखा भगवान शिव का रौद्र रूप, मोदी बोले अद्भुत, अलौकिक और अविस्मरणीय। जनवरी 2024 से महंगी होगी मारुति, ऑडी और टाटा की गाड़ियां, इनपुट कॉस्ट बढ़ने से कंपनियों ने लिया फैसला, मारुति ने तीसरी बार बढ़ाए दाम। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा में मौसम का मिजाज बदल गया है। अधिकांश जिलों में बादल छाए हुए हैं। हल्की बूंदाबांदी से ठंड बढ़ गई है। बदलते मौसम के कारण इस अवधि में दिन के तापमान में गिरावट और रात के तापमान में मामूली बढ़ोतरी होने की संभावना बन गई है। इसके बाद मौसम आमतौर पर शुष्क रहेगा। मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि यह बदलाव पश्चिमी विक्षोभ के आंशिक प्रभाव के कारण बन रहा है। दिन भर रुक रुक कर बादल छाए रहने और हवाएं चलने की संभावना व्यक्त की जा रही है। यदि मौसम इसी तरह रहा तो इस वर्ष फसल अच्छी होने की संभावना बन रही है। राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान दिल्ली के द्वारा माली एवं ड्राइवर के पदों पर आवेदन मांगे गए हैं। आपको बता दें कि यह भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट आधार पर दो साल के लिए की जाएंगी। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वे भारतीय डाक के माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 22 दिसंबर 2023 है।
मालिक के लिए आवेदक दसवीं पास होनी चाहिए तथा उन्हें मालिक के काम का पूरा ज्ञान होना चाहिए। वहीं ड्राइवर के पदों के लिए आवेदक दसवीं पास होनी चाहिए तथा उन्हें तीन साल का अनुभव व हल्का, मीडियम या फिर भारी वाहन लाइसेंस होना चाहिए। किसी भी वर्ग के उम्मीदवारों को इन पदों पर आवेदन करने के लिए कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा, यानी ये भर्तियां फ्री हैं। आयु सीमा अठारह वर्ष से लेकर बत्तीस वर्ष के बीच होनी चाहिए। फैमिली आईडी यानी ट्रिपल पी में किसी भी तरह की त्रुटि या फिर अपडेट कराने को लेकर परेशानी झेला है आमजन के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। ट्रिपल पी में जन्म तिथि से लेकर अन्य अपडेट सहित वोटर कार्ड की गलतियां भी आप घर बैठे दुरुस्त कर पाएंगे। प्रदेश सरकार ने सिटीजन डेटा वेरिफिकेशन पोर्टल शुरू कर दिया है। इसके लिए सबसे पहले H R Y general verify dot H double P A dot in portal पर जाकर उसमें मांगी गई जानकारी देकर गड़बड़ियों को ठीक किया जा सकेगा। इसमें ट्रिपल पी में जन्म तिथि के अलावा वोटर कार्ड को भी अपडेट करने की सुविधा दी गई है। खासकर बुजुर्गों को जन्म तिथि को लेकर सबसे ज्यादा दिक्कत झेलनी पड़ रही थी। ऐसे में इस पोर्टल की शुरुआत से सभी को राहत पहुंचेगी। हरियाणा में उद्योग धंधे तेजी से फल फूल रहे हैं। गुरुग्राम स्थित आईएमटी मानेसर के बाद अब आईएमटी खरखोदा में भी बड़ी बड़ी कंपनियां निवेश करने जा रही हैं। नतीजतन उद्योगों के लिए जमीन कम पड़ गई है। इसके लिए आईएमटी का विस्तार करने के लिए खरखोदा के आसपास के दस गांव में जमीन की तलाश शुरू कर दी गई है। गुरुग्राम को साइबर और मिलेनियम सिटी बनाने में अहम योगदान देने वाली मारुति सुजुकी अब खरखोदा यानी सोनीपत की तस्वीर बदलने में अहम रोल अदा करने जा रही है। मारुति सुजुकी ने यहाँ अपना नया कार प्लांट लगाने पर काम शुरू कर दिया है। आईएमटी खरखोदा में राज्य सरकार ने H S I D C की आठ सौ एकड़ जमीन मारुति को प्लांट के लिए दी है। इस जमीन पर काम शुरू हो चुका है और 2025-26 में इस प्लांट से उत्पादन शुरू करने का लक्ष्य है। पहले चरण में इस प्लांट से सालाना ढाई लाख गाड़ियों का उत्पादन होगा और इस प्लांट को पूरी तरह से संचालित होने पर प्रतिवर्ष दस लाख गाड़ियों का उत्पादन किया जाएगा। मारुति का यह प्लांट बीस हजार लोगों को प्रत्यक्ष तो वहीं दो लाख से अधिक लोगों को अप्रत्यक्ष तौर पर रोजगार देगा। वहीं मारुति ने खरखोदा में बैटरी प्लांट लगाने की योजना बनाई है। इसी प्लांट के लिए चार सौ एकड़ जमीन की मांग की गई है। वहीं खरखोदा में मारुति का यह प्लांट गुरुग्राम और मानेसर से भी बड़ा होगा। हरियाणा कैबिनेट की बैठक 27 नवंबर को मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की अध्यक्षता में दो घंटे तक चली। बैठक में सीएम ने अपने सहयोगियों से चर्चा के बाद विधानसभा के शीतकालीन सत्र की तारीख पर अंतिम फैसला लिया। बता दें कि शीतकालीन सत्र 15 दिसंबर से शुरू होने वाला है। सत्र की अवधि तीन दिन यानी 15, 18 और 19 दिसंबर होगी। कैबिनेट बैठक में आईओसीएल पानीपत रिफाइनरी के पहले चरण के विस्तार के लिए तीन गांव आसनकला, बाल जाटान और खंडरा की तीन सौ पचास दशमलव पांच एकड़ पंचायती जमीन Indian Oil Corporation Panipat refinery और पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स पानीपत को बेचने की मंजूरी दे दी गई है। हरियाणा में बकाया वसूली में तेजी लाने और मुकदमेबाजी कम करने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कैबिनेट बैठक में एक मुश्त निपटान योजना 2023 नामक एक अनूठी योजना की भी मंजूरी दी। हरियाणा सरकार ने तीसरे और चौथे चरण के कैंसर रोगियों को वित्तीय सहायता प्रदान करने का एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। इसके तहत पात्र मरीजों को वृद्धावस्था सम्मान भत्ता योजना की तर्ज पर मासिक भत्ता दिया जाएगा। आवेदक को प्रदान की जाने वाली यह वित्तीय सहायता किसी अन्य सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के तहत मिलने वाले लाभों के अतिरिक्त दी जाएगी।
कहते हैं प्रतिभा किसी के मोहताज नहीं होती है। प्रतिभा के आगे अमीरी गरीबी कोई मायने नहीं रखती है। प्रतिभा के सामने उम्र का भी कोई महत्व नहीं होता है। अपनी विशेष प्रतिभा की बदौलत एक छोटी सी उम्र का बच्चा भी अपने हुनर से दुनिया को हैरानी में डाल सकता है। कुछ ऐसा ही कमाल हरियाणा के एक छोटे से बच्चे ने भी कर दिया है, जिसके चर्चे अब दूर दूर तक फैल चुके हैं। हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले के पाली गाँव के रहने वाले कक्षा आठवीं के छात्र मयंक ने केबीसी जूनियर में एक करोड़ रुपए की राशि जीतकर प्रदेश का नाम रोशन किया है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने मयंक के परिवार को फोन करके बधाई देते हुए उनके उज्जवल भविष्य की कामना की है। मयंक ने अपने ज्ञान और तेज तर्रार जवाबों से कौन बनेगा करोड़पति शो के होस्ट और महानायक अमिताभ बच्चन को भी हैरानी में डाल दिया। आरपीएस स्कूल के छात्र मयंक को आज दुनिया जान रही है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने आठवीं कक्षा के होनहार छात्र मयंक के परिवार वालों से बात की और उन्हें शुभकामनाएं दी है। सीएम ने मयंक के पिता से फोन कर बात की और उन्हें चंडीगढ़ आने का न्योता भी दिया है। हरियाणा के 21 जिलों के 6207 गांवों में जल्द हाई स्पीड इंटरनेट सेवाएं मिलेंगी। इसके लिए हरियाणा सरकार के क्रेडिट विभाग और बीएसएनएल के मध्य पिछले महीने एक एमओयू साइन हुआ है। इसमें तय हुआ है कि बीएसएनएल हर गांव तक हाई स्पीड इंटरनेट सेवा उपलब्ध करवाएगा। इसके लिए सरकार ने बीएसएनएल को दो वर्ष तक संचालन के लिए पैंसठ करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। बता दें कि इंटरनेट कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में फाइबर टू द होम यानी एफ डबल टी एच नेटवर्क की स्थापना के लिए एक परियोजना शुरू की गई है। अब तक प्रदेश भर में अठारह इंटरनेट कनेक्शन स्थापित कर दिए गए हैं। हरियाणा में रेलवे यात्रियों की परेशानी बढ़ने वाली है। झेलम और गीता जयंती एक्सप्रेस ट्रेन के जरिए लंबी दूरी का सफर तय करने वाले यात्रियों को खासी परेशानी झेलनी पड़ सकती है। झेलम एक्सप्रेस का 10 जनवरी से तो वहीं गीता जयंती एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन 21 जनवरी से आगामी आदेश तक बंद कर दिया गया है। बता दें कि हरियाणा के सोनीपत, पानीपत, करनाल और कुरुक्षेत्र से रोजाना हजारों यात्री झेलम एक्सप्रेस ग्यारह हजार सतहत्तर व अठहत्तर से जम्मू तवी और पुणे तक का सफर तय करते हैं। वहीं गीता जयंती एक्सप्रेस ग्यारह हजार आठ सौ इकतालीस बयालीस के जरिए भी काफी संख्या में यात्री कुरुक्षेत्र व खजुराहो तक आवागमन करते हैं। इन दोनों ट्रेनों का ठहराव भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली मथुरा में भी होता है। ऐसे में इन जिलों से मथुरा जाने वाले यात्री भी ट्रेन का संचालन बंद होने से प्रभावित रहेंगे। बता दें कि मथुरा स्टेशन के यार्ड के रिमॉडलिंग के लिए नॉन इंटरलॉकिंग का कार्य किया जाएगा। इसके चलते ट्रेनों का संचालन प्रभावित रहेगा। पाँच व छह फरवरी से ट्रेनों का दोबारा से संचालित किया जाएगा। देश भर में अगले साल लोकसभा चुनाव और फिर हरियाणा में विधानसभा चुनाव भी होने हैं। ऐसे में चुनावी माहौल को देखते हुए हरियाणा के मनोहर सरकार हर वर्ग को सौगात देने का काम कर रही है। सीएम मनोहर लाल खट्टर हर विभाग के कर्मियों को खुशखबरी दे रहे हैं। इसी कड़ी में अब पटवारियों के लिए भी अच्छी खबर सामने आई है। हरियाणा सरकार ने राजस्व विभाग के पटवारियों के ग्रेड पे में बढ़ोतरी कर दी है। पहले पटवारी को पच्चीस हजार पाँच सौ रूपए का स्केल मिलता था, लेकिन अब उन्हें बत्तीस हजार सौ रूपए का स्केल मिलेगा। एक जनवरी दो हजार चौबीस से इस बढ़ोतरी का लाभ मिलेगा। गौरतलब है कि स्केल बढ़ाने की मांग को लेकर पटवारी लंबे समय से आंदोलन कर रहे थे। वहीं हरियाणा पटवारी एसोसिएशन ने इसे अधूरा बताया है और साल 2016 से इस फैसले को लागू करने की मांग की है।
आम आदमी पार्टी यानी कि आपके राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मुख्यमंत्री खट्टर के एक लाख अस्सी हजार रुपए तक वार्षिक आय वाले परिवार की बेटियों को कॉलेज में मुफ्त यानी फ्री शिक्षा देने वाले बयान पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि शिक्षा तो सबकी फ्री होनी चाहिए, पूरी फ्री होनी चाहिए और अच्छी होनी चाहिए। इस देश में पैदा होने वाले हर बच्चे को अच्छी और मुफ्त शिक्षा का अधिकार है। वहीं प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद डॉक्टर सुशील गुप्ता ने कहा कि मुख्यमंत्री खट्टर आप और अरविंद केजरीवाल की लोकप्रियता से डर गए हैं। मुख्यमंत्री खट्टर नौ साल में हरियाणा में शिक्षा के लिए कुछ भी नहीं कर सके, इसलिए आनन फानन में शिक्षा पर चुनावी घोषणा कर रहे हैं। आज जब चुनाव में हार दिखाई दे रही है तो उनको फिर से शिक्षा याद आ गई है। Cm Khattar फ्री शिक्षा की बात कर रहे हैं, जबकि हरियाणा में सरकारी स्कूलों में मूलभूत सुविधाओं तक का टोटा है और सरकारी स्कूलों की हालत खस्ता है और तीस हजार से ज्यादा पद शिक्षकों के खाली पड़े हैं। हरियाणा पंजाब में किसानों का महापड़ाव दूसरे दिन भी जारी रहा। अपनी मांगों को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा के किसान नेताओं ने मोहाली में मीटिंग की। मीटिंग में तय किया गया कि वह सरकार से कोई भी वार्ता नहीं करेंगे। किसान नेताओं ने बताया कि आज यानी मंगलवार को उनके पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित के साथ मीटिंग होने वाली है। वहीं दूसरी तरफ पंचकुला में किसानों के महापड़ाव के दूसरे दिन किसान नेता राकेश टिकैत पहुंचे, जहां पर उन्होंने किसानों के साथ आंदोलन को लेकर चर्चा की। टिकैत ने कहा कि यदि सरकार किसानों की मांगों को गंभीरता से नहीं लेती है तो आंदोलन को और उग्र यानी तेज किया जाएगा। पंचकुला में संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर किसान मजदूर महापड़ाव में लगभग 15 किसान संगठन भाग ले रहे हैं। किसानों की मुख्य मांगों की बात करें तो किसानों की मुख्य मांगों में एमएसपी पर फसल खरीद की गारंटी, लखीमपुर खीरी हत्याकांड में शहीद हुए किसानों के लिए न्याय, पूर्ण कर्ज मुक्ति और प्राइवेट बिजली बिल रेड करो आदि चार मांगे शामिल हैं। सर्वजातीय दाडन खाप चबूतरा पालवा की लाइब्रेरी में कोचिंग के लिए आने वाले युवाओं के लिए एजुकेशन सहित महापुरुषों के इतिहास की किताब खाप मुहैया करवाएगी, ताकि युवाओं को महापुरुषों के इतिहास के बारे में पता लग सके। यहाँ पर संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, शहीद भगत सिंह, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, लाला लाजपत राय के जीवन से जुड़ी हुई किताबों के साथ साथ हरियाणा की संस्कृति, इतिहास के अलावा अन्य ज्ञानवर्धक किताबें भी युवाओं को पढ़ने के लिए मुहैया करवाई जाएंगी। युवाओं को कोचिंग के लिए लाइब्रेरी शुरू होने के बाद यहाँ खाप द्वारा मुहैया करवाई जाने वाली किताबों से इतिहास के बारे में भी पढ़ने को मिलेगा। देश की आजादी में शहीदों की भूमिका के अलावा अन्य ज्ञानवर्धक किताबों से जानकारी युवाओं को मिलने वाली है। अंग्रेजों के जमाने के भारतीय कानून में जल्द ही बड़े बदलाव होंगे। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो आईपीसी यानी इंडियन पेनल कोड की जगह पर भारतीय न्याय संहिता, जबकि सीआरपीसी यानी कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर को भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता रिप्लेस करेगी। सिर्फ नाम ही नहीं बल्कि नियम और कानून में भी अहम बदलाव होंगे। डिजिटल दौर को देखते हुए इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स यानी कि ईमेल, कंप्यूटर, स्मार्टफोन, लैपटॉप और एसएमएस को कानूनी वैधता मिलेगी। यही नहीं, नए बदलाव में किसी भी केस में अधिकतम तीन साल में फैसला होने की भी उम्मीद है। थोड़ा विस्तार से बात करें तो आईपीसी में 511 धाराओं की जगह पर तीन सौ छप्पन धाराएं होंगी, तो वहीं सीआरपीसी में एक सौ सड़सठ धाराओं की जगह पर 170 धाराएं होंगी।
देश में सर्दी ने दस्तक दे दी है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु के कई शहरों में रविवार देर रात बारिश हुई है। कुछ राज्यों में बारिश अभी भी जारी है। इसके चलते इन राज्यों में अचानक से ठंड बढ़ गई है। राजस्थान में दिन का पारा आठ डिग्री और दिल्ली में दस डिग्री तक लुढ़क चुका है। वहीं जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में रविवार को तापमान शून्य डिग्री दर्ज किया गया। गुजरात के कई इलाकों में भारी बारिश के साथ ओले भी गिरे हैं। यहाँ बिजली गिरने से चौबीस लोगों की मौत हो गई है। मौसम विभाग ने मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र और गुजरात में अगले चौबीस घंटे में भारी बारिश की आशंका जताई है। यहाँ ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं दिल्ली, यूपी, उत्तराखंड और देश के दक्षिणी राज्यों में अगले दो से तीन दिन बारिश की आशंका है। आईएमडी ने इस हफ़्ते के अंत तक देश भर में ठंड बढ़ने की संभावना जताई है। आईएमडी के मुताबिक मौसम में यह बदलाव एक साथ चार मौसमी सिस्टम एक्टिव होने से हुआ है, इसलिए आने वाले दिनों में ठंड बढ़ सकती है। देश भर में सोने की कीमतों में लगातार तेज़ी देखने को मिल रही है। कमज़ोर अमेरिकी डॉलर के चलते सोने की कीमतें छह महीने के हाई स्तर पर जा पहुँची हैं। भारत में सोने की औसत कीमत बासठ हज़ार चार सौ चालीस रुपए प्रति दस ग्राम के स्तर पर पहुँच गई है। शादी के मौसम के बीच घरेलू बाज़ार में सोने की मांग मज़बूत बनी हुई है, क्योंकि यह कीमती धातु बड़ी मात्रा में दूल्हे और दुल्हनों को उपहार स्वरूप दी जाती है। चौबीस कैरेट के दस ग्राम सोने का रेट बासठ हज़ार पाँच सौ साठ रुपए प्रति दस ग्राम पर चल रहा है। वहीं बाईस कैरेट सोने के रेट की बात करें तो सत्तावन हजार तीन सौ पचास रुपए प्रति दस ग्राम स्तर पर चल रहा है। वहीं अठारह कैरेट सोने का दाम छियालीस हजार नौ सौ बीस रुपए प्रति दस ग्राम के स्तर पर पहुँच गया है। बता दें कि अक्सर ऐसा माना जाता है कि जब भी डॉलर में कमज़ोरी होती है तो सोने की कीमतों में उछाल आता है। वहीं घरेलू स्तर पर चांदी का रेट सतहत्तर हजार दो सौ रुपए प्रति किलो के स्तर पर पहुँच चुका है। वहीं एक डॉलर का रेट तिरासी रुपए छत्तीस पैसे के स्तर पर जा पहुँचा है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।